मध्य प्रदेश में जन्म और बिहार को अपनी कर्मस्थली बनाने वाले शरद यादव अब हमारे बीच नहीं रहे। देर रात 75 साल की उम्र में उनका निधन हो गया। शरद यादव ऐसे नेता थे जो तीन राज्यों से सांसद बने। वो बिहार के मधेपुरा सीट से चार बार सांसद चुने गए। दिग्गज समाजवादी नेता शरद यादव एक समय Jdu के राष्ट्र अध्यक्ष हुआ करते थे। राजनीति में नीतीश कुमार और शरद की जोड़ी लंबे वक्त तक साथ थी। हालांकि एक समय ऐसा भी आया जब उन्होंने बिहार के सीएम नीतीश के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था। यही नहीं, हालात ऐसे हो गए कि शरद ने नीतीश का साथ छोड़ा और अपनी नई पार्टी लोकतांत्रिक जनता दल भी बना ली। अब आपको बताते हैं कि राजनीति में शरद यादव और नीतीश कुमार का रिश्ता आखिर कैसा रहा। सत्तर के दशक में कांग्रेस के खिलाफ मोर्चा खोलकर सुर्खियों में आए शरद यादव लोकदल और जनता पार्टी से टूटकर बनी पार्टियों में रहे। उन्होंने लंबे वक्त तक Jdu के राष्ट्र अध्यक्ष की जिम्मेदारी संभाली। नीतीश कुमार की सियासी कामयाबी में शरद यादव के रोल को नकारा नहीं जा सकता। राजनीति में इनकी जोड़ी बेहद हिट रही। बिहार में लालू के मुकाबले नीतीश कुमार को खड़ा करने में शरद यादव का अहम रोल भी रहा। उन्होंने 1999 में बिहार के मधेपुरा लोकसभा क्षेत्र से Lalu Yadav को शिकस्त दी थी। शरद यादव के कद का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि 2013 तक वो बीजेपी के नेतृत्व वाले एनडीए के संयोजक रहे। हालांकि एक ऐसा समय भी आया जब नीतीश के फैसलों के खिलाफ उन्होंने मोर्चा खोल दिया। हुआ ये कि साल 2013 में नीतीश कुमार ने बीजेपी के साथ संबंध तोड़ने का फैसला लिया। जैसा आप सब जानते हैं, उस समय शरद यादव ने Jdu नेता के इस फैसले के प्रति आशंकित थे। इसी बीच 2015 में शरद यादव और नीतीश कुमार ने अहम फैसला लिया और Lalu Yadav संग गठबंधन में आ गए। बिहार में महागठबंधन की सरकार बनी। हालांकि 2013 में एनडीए से अलग होने के चार साल बाद यानी 2017 में नीतीश कुमार फिर से बीजेपी के साथ जाने को तैयार थे। सीएम नीतीश के इसी फैसले के कारण शरद यादव ने विरोध का झंडा बुलंद कर दिया। बस फिर क्या था, उन्हें Jdu से अलग होना पड़ा। यही नहीं, इसका खामियाजा भी उन्हें उठाना पड़ा। जी हां, शरद यादव को राज्यसभा से अयोग्य घोषित कर दिया गया था। शरद यादव ने Jdu से अलग होने के बाद नई पार्टी लोकतांत्रिक जनता दल पार्टी बनाई थी। हालांकि उन्हें वैसी सफलता तो नहीं मिल सकी। पिछले साल ही उन्होंने अपनी पार्टी का विलय Rjd में कर दिया था। मध्य प्रदेश के मूल निवासी रहे शरद यादव ने बीटेक की पढ़ाई के दौरान ही छात्र राजनीति में कदम रखा था। वो तीन राज्यों से, जी हां, तीन राज्यों से मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार से लोकसभा सांसद चुने गए। मधेपुरा से वो चार बार सांसद रहे। हालांकि 2019 के बाद से उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं था, जिसकी वजह से वो राजनीति में उतने सक्रिय नहीं रह पाए। आखिरी दौर में उन्हें Lalu Yadav का साथ मिला। शरद यादव के निधन से Lalu Yadav बेहद दुखी हैं। उन्होंने सिंगापुर से एक वीडियो भी जारी किया, जिसमें उन्होंने दिग्गज समाजवादी नेता को अपनी श्रद्धांजलि दी है। बहरहाल शरद यादव का जाना एक युग का अंत है और उनके जाने से न सिर्फ बिहार बल्कि पूरे देश में शोक की लहर है।